आज मैं बना रही हूँ बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही कम घी या तेल में बनने वाला चार तरह का falahari recipe. ये व्रत में खाए जाने वाला डिश है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट और बहुत ही कम समय में बहुत ही आसानी से और बहुत ही अलग तरीके का ये डिश है जो आप बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए इसकी रेसिपी देखते हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है Kanti Easy Kitchen में। तो यहाँ पे मैंने एक कप साबूदाना लिया है, ये बारीक वाला साबूदाना है। साबूदाना दो तीन तरह का आता है, मोटा, मीडियम और पतला, छोटा। तो ये छोटा वाला साबूदाना है मेरे पास, मैंने एक कप लिए हैं, उसे साफ़ कपड़े से पोंछ लिया है। और यहाँ पे मैंने एक कप समा का चावल लिया है, ये व्रत में खाए जाने वाला चावल है, इसे अलग-अलग नाम से जाना जाता है। और इसमें पानी डाल करके समा के चावल को अच्छे से धो लेंगे चार पांच बार। धोने के बाद से इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके और इसे भीगने के लिए एक घंटे के लिए रख देंगे। एक घंटे में ही ये अच्छे से भीग जाएगा, फूल जाएगा। और जब तक चावल फूल रहा है तब तक आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो अब इसके बाद से क्या करना है, गैस ऑन कर लेना है दोस्तों। और गैस पे एक पैन रख के गरम करेंगे और उसमें साबूदाना डाल करके और गैस का फ्लेम लो कर लेंगे। लो टू मीडियम आंच पे इसे चलाते हुए आ, हल्का सा रोस्ट करेंगे। ये दो से तीन मिनट में रोस्ट हो जाएगा। इसका कलर चेंज नहीं करना है। साबूदाने में मॉइस्चर होता है, उसी को सुखाना है। जब नमी सूख जाएगा तभी हम इसको अच्छे से ग्राइंड कर पाएंगे, क्योंकि इसका पाउडर बनाना है। तो अब ये देखिए, बस दो मिनट लगे हैं और बहुत ही अच्छे से ये रोस्ट हो चुके हैं। अब इसे निकाल कर ठंडा करेंगे और मिक्सी जार में डाल करके इसे ग्राइंड करेंगे। तो अब इसका एक फ़ाइन आटा बनाकर तैयार करना है। तो चलिए अब इसे ग्राइंड कर लेते हैं। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया आटा बनके तैयार है साबूदाने का। इसमें चंक्स बिल्कुल नहीं हैं, बढ़िया से पिस चुका है, इसे छानने की भी ज़रूरत नहीं है। अब इसे साइड में रख देते हैं। और मैंने ज़रा सा घी पैन में लगाया है और एक कटोरी मूंगफली रोस्ट करेंगे। ये सारे व्रत में खाए जाने वाले ही मैंने इंग्रेडिएंट लिए हैं। मूंगफली भी बहुत ही हेल्दी होता है, स्वास्थ्य के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो यहाँ पे मूंगफली को धीमे आंच पे रोस्ट करना है। तो रोस्ट हो चुका है, अब इसे भी प्लेट में निकाल करके ठंडा कर लेंगे। और ठंडा करने के बाद इसको हाथ से रगड़ करके छिलके उतार लेंगे और हटा देंगे। ये देखिए, तो छिलके साफ़ कर लेना है और इसे भी अब मिक्सी जार में डाल करके और दरदरा सा इसे ग्राइंड करेंगे। तो आप कूट भी सकते हैं इसे या ग्राइंड कर सकते हैं। तो ये देखिए, इसे बहुत बारीक पाउडर नहीं बनाना है, दरदरा हमने ग्राइंड कर लिया है। और अब चलिए अपना चावल चेक करते हैं। तो चावल अच्छे से फूल गया है दोस्तों यहाँ पे। अब चावल को भी बारीक पीसना है। तो ये पानी के साथ ही पीसेंगे। तो मैं यहाँ पे जितना पानी डाल के रखी हूँ चावल में, उसी पानी के साथ पीस लेंगे। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, अगर ज़्यादा पानी ऐड कर देंगे तो चावल पीसेगा नहीं बारीक। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जिस तरह डोसे के लिए चावल पीसते हैं उसी तरह से हमने पीस लिया है। ये देखिए इसमें चावल के टुकड़े बिल्कुल नहीं हैं, बहुत अच्छे से पीस चुके हैं। तो आप क्या करेंगे ना कि जो ये हमने साबूदाना का पाउडर बनाया है दोस्तों, उसमें चावल का पेस्ट मिलाएंगे और थोड़ा सा और पानी डाल करके इसको एक बढ़िया सा गाढ़ा घोल बनाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि चावल वाले ग्राइंड को धो करके थोड़ा आधा कप पानी लेके हमने डाल दिया है और अब इसको मिक्स करेंगे और जैसे जैसे पानी की ज़रूरत पड़ेगी तो थोड़ा थोड़ा पानी और ऐड करेंगे, क्योंकि गाढ़ा घोल तैयार करना है, पतला नहीं करना है, एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालना है। तो ये आप देख सकते हैं अभी और पानी की आवश्यकता है, थोड़ा पानी और ऐड करेंगे, फिर से मिक्स करेंगे। तो इस तरह से इसे अभी इसमें कुछ मिलाना नहीं है, सिर्फ इसको ही अच्छे से गाढ़ा बैटर बना करके और रख देना है फूलने के लिए। तो थोड़ा पानी और मैंने ऐड किया है, तो इस तरह से टोटल एक कप के करीब इसमें पानी लगा है। तो इस इस तरह से मिला करके अब बैटर को रख देंगे फूलने के लिए, ताकि साबूदाना अच्छे से फूल जाए। और यहाँ पे मैंने लिया है थोड़ी सी सब्जियाँ, एक टुकड़ा लौकी और एक टुकड़ा गाजर, आधा गाजर लिया है दोस्तों। ये व्रत में खाने वाला सब्जियाँ हैं। और हमने ये डोसा के लिए मसाला बनाने के लिए तीन उबले हुए आलू लिए हैं। तो चलिए सबसे पहले लौकी और गाजर को बारीक वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। और ये देखिए सब्जियाँ डालने से सारी डिश और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाएंगी और सब्जियों का नीड भी पूरा हो जाएगा और बहुत ही डिलीशियस रेसिपी बनने वाले हैं। तो ये देखिए अब बैटर भी काफ़ी गाढ़ा है, इसमें इसी तरह का बैटर चाहिए। साबूदाना पानी काफ़ी सोखता है, तो इसमें से मैंने दो चम्मच बैटर निकाल के अलग कर लिया है डोसा बनाने के लिए, जो बाद में बनाएंगे। और अभी हम ये तीन डिश के लिए मैंने लिया है, इसमें appe, पराठा और इडली बनाएंगे। तो इसमें हमने ग्रेट किया हुआ लौकी गाजर मिला दिया है और एक चम्मच यहाँ पे अदरक और हरी मिर्च लिए हैं कूट करके। तो आप चाहें तो इसको पेस्ट भी बना के ले सकते हैं या क्रश कर सकते हैं ग्रेटर से। तो मैंने ये देखिए एक कप इसमें दही भी डाली है और थोड़ा सा नमक और एक चम्मच इसमें डाल देंगे ग्राइंड किया हुआ मूंगफली। इससे बहुत ही हेल्दी बनने वाला है ये डिश और बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। और इस खाने में इसमें जब मूंगफली डालते हैं ना तो उसका जो आ, हल्के से चम्स होते हैं वो खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो सभी को अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे।
और अब बनाएंगे एक बढ़िया सा तड़का। तो यहाँ पे तड़के भी उसी में डालने वाले हैं दोस्तों, इससे और भी डिलीशियस बनने वाला है ये डिश। तो यहाँ पे मैंने घी गरम कर लिया है, राई, करी पत्ता और एक चम्मच मैंने इसमें सफ़ेद वाले तिल डाले हैं। तो सफ़ेद वाले तिल पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर लीजिए। वैसे ये बहुत ही हेल्दी होता है सफ़ेद तिल। अब ये देखिए मैंने तड़के को भी मिक्स कर लिया है। अब पूरी तरह से बैटर यहाँ पे तैयार है इडली, अपुए और पराठा बनने के लिए। तो अब चलिए इडली मेकर को सबसे पहले इडली के सांचे को ग्रीस कर लेंगे। जो भी आप तेल खाते हैं व्रत में या देसी घी से, और एक एक चम्मच उसमें पूरा अच्छे से इडली का बैटर डालेंगे और इस तरह से तैयार कर लेंगे। और हमने अब गैस पे रख दिया है कुकर में पानी गर्म होने के लिए, इडली स्टीम करने के लिए। तो आप ये देख सकते हैं पानी इधर गर्म है। अब उसमें इडली का स्टैंड डाल देंगे और ऊपर से कुकर का ढक्कन लगा देंगे। और गैस का फ्लेम हमने लो टू मीडियम रखा है दोस्तों, जिससे कि अच्छे से स्टीम बन सके। और ये देखिए सीटी हटा दिया है हमने ढक्कन का, सीटी नहीं लगाना है और स्टीम होने देते हैं। 10 से 12 मिनट लगेगा इडली स्टीम होने में। तब तक हम दूसरे साइड गैस पे अप्पे मेकर गरम करेंगे और उसमें उसको भी घी से ग्रीस कर लेंगे, इससे अप्पे चिपकता नहीं है। और उसमें एक एक चम्मच बैटर डालेंगे, ये देखिए उसी बैटर में से, और पूरे में डाल करके और इसे पकने देंगे। तो ऊपर से अब कवर कर देंगे और ज़रूरत पड़ने पे ऊपर से थोड़ा बहुत और घी डाल सकते हैं। ढक करके तीन से चार मिनट इसे पकने देंगे। और अब ये देखिए अच्छे से पक चुका है। और ये देखिए आप कितने आसानी से ये पलट जा रहा है। तो इस तरह से फोर्क से या चम्मच से आप आसानी से पलट दीजिए, उलट पलट करके गोल्डन होने तक सेक लीजिए। तो ये बढ़िया सा क्रिस्पी अप्पे बन के तैयार है। ऊपर से क्रिस्पी है, अंदर से बहुत सॉफ्ट है दोस्तों। तो ये लीजिए मज़ेदार सा अप्पे बन के तैयार है। तो चलिए अब अपना इडली चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे बारह मिनट हो चुके हैं और इडली भी पक चुका है। अच्छे से इसे ठंडा कर लेंगे तभी निकालेंगे। गैस बंद कर देते हैं। और अब उसी गैस पे मैंने फिर से पैन रखा है और हल्का सा घी से ग्रीस कर लेंगे और अब बनाएंगे पराठा। तो सेम बैटर से दोस्तों यहाँ पे पराठा भी बनने वाला है, ये देखिए। और इसमें इसको हल्का सा मोटा फैलाएंगे, बहुत ज़्यादा ना मोटा ना बहुत पतला।
और इसको दो से तीन मिनट सेकने देंगे और आप ये देखिए सिक चुका है, अंदर से कितने अच्छे से टर्न हो रहा है। और ऊपर से थोड़ा सा इस पर अब घी लगा देंगे और इसे पलट करके सेक लेंगे। तो इस तरह से उलट पलट करके पराठा भी सेक करके तैयार कर लेंगे दोस्तों। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सिर्फ एक चम्मच घी में पराठे बन के तैयार हैं। बहुत ही डिलीशियस पराठे बने हैं। आप बिना आटा गूथे उसी वेटर से इतना टेस्टी पराठा बन के तैयार है। बहुत ही अमेजिंग पराठा बन के तैयार है। तो चलिए अब बनाएंगे डोसा के लिए आलू का मसाला। तो यहाँ पे मैंने फिर से एक चम्मच, छोटा चम्मच घी डाली है और उसमें थोड़ा सा जीरा और एक बारीक हरी मिर्ची काट के और करी पत्ता डालकर सबको क्रैकल कर लें। और जैसे ही ये हल्का सा क्रैकल हो जाए, खुशबू आने लगे, वैसे ही इसमें आलू मैश करके डालेंगे। तो डोसा का बढ़िया सा यहाँ पे चटपटा सा मसाला बना के तैयार कर लेना है। तो इसमें थोड़ा सा मैं सेंधा नमक डाल देती हूँ और यहाँ पे हल्दी पाउडर। तो हल्दी अगर आप व्रत में खाते हैं तो ही डालें, वरना स्किप कर दें। और इसमें आप चाहें तो लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। और अब ये देखिए मिक्स करके इस तरह से आलू मसाला तैयार करना है। अब इसमें एक चम्मच हमने डाल दिया है ग्राइंड किया हुआ मूंगफली। और इससे दोस्तों बहुत ही टेस्टी यहाँ पे डोसा मसाला बनके तैयार है। तो चलिए अब हम डोसा का बैटर तैयार करेंगे। तो उसमें मैंने आधा एक कप से थोड़ा कम ही पानी डाला है और सीधा नमक थोड़ा सा डाल करके इस तरह से बैटर तैयार करेंगे। रनिंग कंसिस्टेंसी का घोल हमने बनाई है, ना बहुत ज़्यादा पतला ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा। और अब एक उसी पैन को गरम करेंगे और हल्का सा घी डालकर ग्रीस करेंगे। थोड़ा पानी का छींटा मार के टेम्परेचर डाउन कर लेंगे जब गरम हो जाएगा अच्छे से तो। और फिर उसमें एक करछी बैटर डालेंगे। ये देखिए डोसा का बैटर, और इस तरह से फैला देंगे। तो इस तरह से हमारा डोसा भी बन के तैयार हो जाएगा दोस्तों। अब इसे सिकने देते हैं, तीन से चार मिनट लगेगा, सिकने देंगे। और गैस का फ्लेम हमने थोड़ा सा हाई रखा है, बहुत धीमा नहीं रखा है। और तब तक चटनी बना लेते हैं। तो ये देखिए हमने लिया है चटनी के लिए हरा धनिया, अदरक, जीरा और इसमें लेंगे लेमन जूस और नमक और एक चम्मच इसमें कुटी हुई मूंगफली डालेंगे। और ये देखिए अब थोड़ा सा पानी डाल करके आप चटनी पीस करके तैयार कर लें। तो ये देखिए मैंने थोड़ा पानी डाल दिया है और अब चटनी को पीस लेते हैं।
तो दोस्तों, ये बढ़िया सी हरी चटनी बनके तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी चटनी बनी है। तो आप इसे चटनी के साथ, दही के साथ, रायता के साथ, जिसके साथ आप चाहें सर्व कर सकते हैं। तो चलिए अब अपना डोसा देख लेते हैं। ये देखिए, डोसा भी बहुत ही अच्छे से सीख चुका है और बहुत प्यारा सा कलर आया है नीचे। इसे आप चाहें तो पलट करके भी उस साइड कुछ सेकंड के लिए सेक सकते हैं और फिर से पलट करके ऊपर मसाला लगा दें। तो ये दो दोस्तों आप देख सकते हैं, मैंने आलू का जो मसाला बनाया है उसे लगा दिया है और इस तरह से बीच से फोल्ड कर लेंगे। तो बहुत ही अमेजिंग और टेस्टी क्रिस्पी डोसा भी बनके तैयार है। तो यहाँ पे ये 4 in 1 recipe बनके तैयार है दोस्तों। चारों तरह का डिश बनके तैयार है और बहुत ही अमेजिंग और टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है। यहाँ पे बहुत कम तेल घी में बना है और appe, पराठा, इडली, डोसा, चटनी सभी बनके तैयार हैं। बनाना बहुत ही आसान है, बिल्कुल कम समय कम तेल में हेल्दी चार तरह की रेसिपी बनके तैयार है दोस्तों। तो अगर ये रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.